Hello everyone, welcome to studytime, it's time to learn. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं chapter 2, that is arts of the Indus valley of 11th class NCERT fine arts. तो इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में हमें बताता है। एंड एक ट्रेंड देखा गया है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन से हर साल कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर आता है। इस बार 2019 के प्रीलिम्स के पेपर में भी इंडस वैली सिविलाइजेशन से एक क्वेश्चन आया था। तो यहाँ पे पर्टिकुलरली हम जो art and culture का एस्पेक्ट है उसके बारे में बात करेंगे of the Indus valley civilization. Indus valley civilization की अगर हम बात करें तो it started in the second half of the third millennium BC. तो यहाँ पर हम बात करें second half of the third millennium BC, यानी कि 3000 से 2000 बीसी के जो हज़ार साल थे उसके सेकेंड हाफ में, यानी कि आप एक तरह से इसको कह सकते हैं it was during two thousand twenty five hundred to two thousand BC. तो आपको पता होना चाहिए बिफोर क्राइस्ट का ये जो कंसेप्ट है, मान लीजिए ये टाइम स्केल है एंड यहाँ पर हम पहुँचते हैं ज़ीरो पर, इस साइड एडी है और इस साइड बीसी है। तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर साल जो थे वो उल्टे चलते हैं। लेकिन अगर हम आज की बात करें ज़ीरो, देन हंड्रेड और इस तरह से वन थाउजेंड एंड आज की डेट में मान लीजिए 2020 चल रहा है, पर यहाँ पर उल्टा होता था। यहाँ पर अगर ये 3000 है तो उसके बाद 2000, उसके बाद 1000 एंड अल्टीमेटली ज़ीरो। तो बीसी में होता ये था कि जो 3000 जो साल है वो पहले हुआ है एज कंपेयर टू 2000। लेकिन हम आज की बात करें, एडी की बात करें, तो जो 2000 साल है वो पहले होगा एज कंपेयर टू 3000। तो ये टाइम स्केल ऐसे वर्क करता है। तो यहाँ पर जो second half of the third millennium BC की बात की गई है that is basically 2500 to 2000 BC। तो यहाँ पर बहुत तरह के आर्ट फॉर्म्स मिले हैं अलग अलग साइट्स में से, जैसे कि sculptures, seals, pottery, jewellery, terracotta figures etcetera. तो जो आर्टिस्ट थे इस टाइम के, उनके पास डेफिनेटली एक अच्छी आर्टिस्टिक, फाइन आर्टिस्टिक सेंसिबिलिटीज थी और साथ में एक विविड इमेजिनेशन भी थी। और ये हमें पता चलता है उनके जो डिफरेंट आर्ट फॉर्म्स हमें मिले हैं उससे। जो उनकी डिलीनेशन थी ह्यूमन और एनिमल फिगर्स की, डिलीनेशन का मतलब बेसिकली इतना है कि किस प्रकार से उन्होंने इसको दिखाया था। तो जो ह्यूमन और एनिमल फिगर्स के जो इन्होंने इतनी अच्छी तरह दिखाया था कि वो हाईली रियलिस्टिक लगते थे, और जो एनाटॉमिकल डिटेल्स थी यानी कि बॉडी की जो डिटेल्स थी वो बहुत ही यूनिक थी। और अगर हम टेराकोटा आर्ट की बात करें तो उसके जो टेराकोटा आर्ट में एनिमल फिगर्स को बनाया गया है उनको बहुत ही एक्सट्रीमली केयरफुल मैनर में बनाया गया था। तो अभी तक हमने देखा इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है वो second half of the third millennium BC के बारे में, के अराउंड आई थी। वहाँ पर बहुत सारे जो हमें sculpture, seals, pottery, jewellery, terracotta figures मिलते हैं।
जो डिपिक्ट करते हैं फाइन आर्टिस्टिक सेंसिबिलिटीज और विविड इमेजिनेशन को। और जो उनकी डिलीनेशन थी ह्यूमन और एनिमल फिगर्स की, वो काफ़ी रियलिस्टिक थी नेचर में। और जो एनाटॉमिकल डिटेल्स उन्होंने दिखाई थी वो यूनिक थी। और जो टेराकोटा आर्ट है पर्टिकुलरली उसमें जो एनिमल फिगर्स थे उनको एक्सट्रीमली केयरफुल मैनर में दिखाया गया था। अब बात करते हैं कौन कौन सी मेजर साइट्स थी इंडस वैली सिविलाइजेशन की। तो जो दो मेजर साइट्स हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की, वो थी इंडस रिवर के अलॉन्ग, और वो थी city of Harappa in the north and Mohenjodaro in the south. तो आपको पता होना चाहिए कि अगर मान लीजिए इंडस रिवर के पास है, पहला पॉइंट। दूसरा ये बताना चाहिए आपको हड़प्पा जो है वो नॉर्थ में है और जो मोहनजोदारो है वो साउथ में है। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है, it showcases one of the earliest examples of civic planning, यानी कि जो सिटीज़ थी ये बहुत प्लान नेचर की थी, जैसी आज की सिटीज़ हमें देखने को मिलती हैं। उसके अलावा अगर आप देखोगे तो हमें यहाँ पर हाउसेज दिखते हैं, मार्केट्स दिखती हैं, स्टोरेज फैसिलिटीज़ दिखती हैं, ऑफिसेज दिखते हैं, पब्लिक बाथ दिखते हैं। और जो ये सब था ये एक ग्रिड लाइक पैटर्न में अरेंज था। जैसे मान लीजिए 90 डिग्री की ग्रिड है तो इस पैटर्न में वो अरेंज हुआ करता था। तो इसलिए जो हाईली डेवलप्ड ड्रेनेज सिस्टम भी वहाँ पर देखने को मिलता था। और हड़प्पा और जो मोहनजोदारो हैं ये पाकिस्तान में सिचुएटेड है प्रेजेंट डे। लेकिन अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं वो है लोथल और धोलावीरा, ये गुजरात में है, ये आपको लर्न करने हैं यूके हूँ। राखीगढ़ी आपको याद करना है हरियाणा में, रोपड़ पंजाब में और कालीबंगन राजस्थान में। तो हमें पता चला है कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट्स थी वो बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड थी और वहाँ पर सिविक प्लानिंग, अर्बन प्लानिंग देखने को मिलती थी। एंड ऑल्सो वो एक ग्रिड लाइक पैटर्न को फॉलो करते थे एंड वहाँ पर एक वेल डेवलप्ड ड्रेनेज सिस्टम होता था। एंड जो हमने सबसे दो इंपॉर्टेंट साइट्स की बात की, मोहनजोदारो और हड़प्पा, वो दोनों आज की डेट में प्रेजेंट डे में पाकिस्तान में है। एंड इंडिया की जो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं वो लोथल और धोलावीरा है गुजरात में, राखीगढ़ी है हरियाणा में, रोपड़ है पंजाब में और कालीबंगन है राजस्थान में। तो यहाँ पर कवर करने के बाद हम चलते हैं स्टोन स्टैचूज पर। तो जो स्टैचूज थे इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम में, चाहे वो स्टोन के हों, चाहे वो ब्रॉन्ज के हों, चाहे वो टेराकोटा के हों, वो एबंडेंट नहीं थे, लेकिन जितने भी थे वो बहुत ही रिफाइंड तरीके से बनाए गए थे। जो स्टोन स्टैचूज थे हड़प्पा और मोहनजोदारो के, वो एक एक्सीलेंट एग्जाम्पल्स हैं कि किस प्रकार से वो थ्री डायमेंशनल फिगर्स को हैंडल करते थे। यानी कि जो स्टोन स्टैचूज हैं ये थ्री डायमेंशनल फिगर्स हैं और ये बहुत ही अच्छी तरह से बनाए गए थे। इससे पता चलता है कि जो उनकी थ्री डायमेंशनल फिगर्स को हैंडल करने की जो कैपेसिटी थी या कैपेबिलिटी थी वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। स्टोन की अगर हम बात करें तो दो मेल फिगर्स जो हैं वो बहुत प्रोमिनेंट हैं यहाँ पर। एक है रेड सैंडस्टोन का टॉर्सो और एक है bust of a bearded man in soap stone. तो सबसे पहले देखते हैं रेड सैंडस्टोन का जो टॉर्सो है उसकी बात की है। टॉर्सो जो होता है वो बेसिकली अपर बॉडी होती है, तो ये जो टॉर्सो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास आता है सोप स्टोन में बना हुआ है, यहाँ पर जो फिगर भी आपको दिख रही है ये सोप स्टोन में बना हुआ बियर्डेड प्रीस्ट, जो कि एक्सटेंसिवली डिस्कस किए गए हैं अभी तक। तो फिगर ऑफ जो बियर्डेड मैन है ये आप देख सकते हैं बियर्ड, तो ये फिगर जो है बियर्डेड मैन की, इसको एक प्रीस्ट जो है आइडेंटिफाई किया गया है।
क्योंकि आप देख सकते हैं इनकी जो आईज हैं वो हाफ क्लोज्ड हैं और half closed eyes usually meditation से लिंक की जाती है। फिर आप देख सकते हैं जो शॉल है इनकी, it is coming under the right arm and covering the left shoulder. तो ये इंपॉर्टेंट याद रखना है आपने, इससे एक क्वेश्चन बन सकता है कि जो राइट आर्म के नीचे से जाकर ये लेफ्ट आर्म को कवर, लेफ्ट शोल्डर को कवर कर रही है। जो शोल्डर है ये इंपॉर्टेंट है, ये ट्री फॉइल पैटर्न से डेकोरेटेड है। तो ये जो मैंने अभी ड्रॉ किया है आप देख सकते हैं पूरी शॉल पे ये डेकोरेटेड है, इसको कहते हैं ट्री फॉइल पैटर्न। ये आप देख सकते हैं थ्री ये ऐसे बने हुए हैं, तो ट्री फॉइल पैटर्न से कहा जाता है। जो आईज हैं वो लिटिल इलोंगेटेड हैं, थोड़ी सी लंबी हैं, हाफ क्लोज्ड हैं एज इन मेडिटेटिव कॉन्सेंट्रेशन, जैसा कि मैंने आपको भी बताया था। जो नोज है वो वेल फॉर्म्ड है एंड ऑफ मीडियम। यहाँ से एक बार आप फिर देख सकते हैं ये सारी चीज़ें। राइट हैंड जिसके नीचे से शॉल आ रही है लेफ्ट शोल्डर पर, उस पर ये नेकलेस हो गया है, नेकलेस का सॉरी आर्मलेट हो गया है। यहाँ पर ये आप उनके ईयर्स देख सकते हैं, प्रोमिनेंट नोज है। यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हैं मुस्टैच देख सकते हैं, वेल कट है। बियर्ड जो है वो बहुत ही स्टाइलिश एक तरह से कह सकते हैं आप, जैसे प्रेजेंट डे में होती है उस तरह से है। एंड देन यहाँ पर नेकलेस जैसा भी कुछ देखने को मिलता है। साइज, जो माउथ है वो एक एवरेज साइज का है और जो मुस्टैच है वो क्लोज कट है और बियर्ड जो है वो छोटी है और बिल्कुल एक पर्टिकुलर जिसको कहते हैं सोच समझ के बनाई गई है। एंड विस्कर्स हैं, जो ईयर्स हैं वो रिसेंबल करते हैं डबल शेल्स को with a hole in the middle. Hair जो है वो वेल पार्टेड है इन द मिडल एंड एक plain woven fillet is passed round the head. Armlet भी पहना हुआ है एक राइट हैंड पे और जो होल्स हैं नेक के अराउंड उससे ऐसा लगता है कि it is just like a necklace. तो ये हमारे हमने पूरी डिटेल पढ़ी अभी तक हमने बियर्डेड प्रीस्ट के बारे में। अब हम बात करते हैं ब्रॉन्ज कास्टिंग की। तो जो आर्ट ऑफ ब्रॉन्ज कास्टिंग है वो बहुत वाइड स्केल पर प्रैक्टिस किया जाता था हड़प्पन्स में एंड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये उस टाइम के कंपैरेटिवली किसी ने सोचा नहीं था जब तक हड़प्पन सिविलाइजेशन डिस्कवर नहीं हुई थी कितना कॉम्प्लेक्स जो आर्ट है वो वहाँ पर होगा। किसी ने सोचा ये भी नहीं था कि इतनी अच्छी सिविक प्लानिंग वाली इतने साल पुरानी कोई सिविलाइजेशन हो सकती है, पर ये भी बहुत एक स्पेशल फीचर है हड़प्पन सिविलाइजेशन का। तो इनके जो ब्रॉन्ज स्टैचूज होते थे उनको बनाया जाता था बाय लॉस्ट वैक्स टेक्निक। तो ये आपको याद होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है लॉस्ट वैक्स टेक्निक। तो इसमें बेसिकली होता ये था, जो वैक्स फिगर्स थे उनको एक क्ले की कोटिंग से कवर किया जाता था एंड उसको सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था। उसके बाद वैक्स को हीट कर कर मोल्टन वैक्स को उसमें से निकाल दिया जाता था एक छोटा सा होल बनाकर क्ले कवर में, और जो होलो मोल्ड बचता था उसके अंदर मोल्टन मेटल को डाल देते थे जो पर्टिकुलरली ओरिजिनल शेप जो थी ऑब्जेक्ट की ले लेता था। जब मेटल सूख जाता था, कूल हो जाता था, तो क्ले कवर को कंप्लीटली रिमूव कर दिया जाता था और इसको हम कहते हैं लॉस्ट वैक्स टेक्निक। यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात आपको ये याद रखनी है कि इसको सिरे परद्यू टेक्निक भी कहा जाता है।
कौन सी टेक्निक? सिरे परद्यू टेक्निक। तो बेसिकली एक बार फिर से समझ लेते हैं कि प्रोसेस क्या था। सबसे पहले एक वैक्स की फिगर बनाई जाती थी। मान लीजिए ये फिगर है ऐसे कुछ भी, तो पहले सबसे पहले एक वैक्स की फिगर बनाई जाती थी। वैक्स की फिगर बनने के बाद वो क्या करते थे, वैक्स की फिगर को क्ले से कोट कर देते थे। आपको दिखाता हूँ मैं, मान लीजिए वैक्स की फिगर है, फिर इसके ऊपर ये ब्लैक कलर से जैसे ये रिप्रेजेंट कर रहा हूँ मैं, क्ले की कोटिंग कर दी है ना। ये अंदर जो भी है ये वैक्स ही है, ये अंदर जो है वो सारा वैक्स है। फिर क्या करते थे वो, एक छोटा होल बनाते थे कहीं पे भी नीचे की तरफ, एंड तब तक क्ले सूख जाती थी ऑब्वियसली, और उसके बाद इसको वो हीट करते थे। हीट करने से क्या होता था, ये जो वैक्स है ये इस होल के थ्रू सारा निकल जाता था और हमारे पास सिर्फ एक हॉलो, हमारे पास सिर्फ एक हॉलो खाली, बिल्कुल हमारे पास एक खाली हॉलो जो है वो स्ट्रक्चर ऐसे सा बन जाता था। इसके बाद इसके अंदर वो मॉल्टन मेटल, जो मेटल है उसको पिघला कर इसमें डाल देते थे। एंड होता क्या था, इवेंचुअली ये सूख जाता था। सूखने के बाद वो ये करते थे, सूखने के बाद इसका जो मेटल है, इसकी जो क्ले है आउटसाइड की, वो इसको भी हटा देते थे। तो इवेंचुअली एक हमारे पास सिर्फ एक मेटल का स्ट्रक्चर बचता था जो कि प्रॉपर शेप में होता था जैसे कि हमें चाहिए, ठीक है। तो ये प्रॉपर शेप में एक वो बच गया। और एंड इसके बाद ये सब होने के बाद वो इसके अंदर फाइन जो थोड़े बहुत ही न्यूएंसेस थे या फिर थोड़ी बहुत ही जो उनको चेंजेस करने होते थे या फिनिशिंग करनी होती थी वो इसमें कर लेते थे। तो इसको हम कहते थे लॉस्ट वैक्स या फिर सिरे परद्यू टेक्निक। तो ब्रॉन्ज मेटल के हमें एनिमल और ह्यूमन फिगर्स दोनों मिलते हैं। जो बेस्ट एग्जाम्पल है वो है एनिमल का, इंसान का, that is the dancing girl. Animals की बात करें तो जो बफलो की बहुत अच्छी एक फिगर हमें देखने को मिलती है with its uplifted head, back and sweeping horns, and the goat are of artistic merit. तो यहाँ पे एक गोट की फिगर भी हमें देखने को मिलती है। जो ब्रॉन्ज कास्टिंग का प्रोसेस था वो पॉपुलर था सारे मेजर सेंटर्स में of the Indus Valley civilization. Copper dog and bird of Lothal and the bronze figure of a bull from Kalibangan are in no way inferior to the human figures of the copper and bronze from Harappa and Mohenjo-daro. यानी कि यहाँ पर बेसिकली ये बता रहे हैं कि जो अलग-अलग फिगर्स अलग-अलग जगह से मिली है वो एक दूसरे से किसी से कम नहीं है। जैसे कि जो लोथल मैंने आपको बताया था गुजरात में है, वहाँ पर डॉग और बर्ड की फिगर मिली है। कालीबंगन से फिगर मिली है जो कि राजस्थान में है। तो जो ये जो फिगर्स मिली हैं ये हड़प्पन और जो हड़प्पा और मोहनजोदारो मेन सेंटर्स हमने डिस्कस किए थे जो कि प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है, उससे किसी भी तरह से कम नहीं है। जो मेटल कास्टिंग है ये कॉन्टिन्यूस ट्रेडिशन था वहाँ पर, क्योंकि जो लेट हड़प्पन और चैल्कोलिथिक साइट्स हैं जैसे कि दायमाबाद हो गई महाराष्ट्र में, ये एक्सीलेंट एग्जाम्पल्स हैं आज भी ऑफ मेटल कास्टिंग। तो आपको याद रखना है दायमाबाद जो महाराष्ट्र में है, it is the southern most site of Indus Valley civilization. तो इंडस वैली सिविलाइजेशन की सदर्न मोस्ट साइट कौन सी है? दायमाबाद।
इन महाराष्ट्र। तो ये आपको याद रखना है। तो ये भी मेटल कास्टिंग के बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल्स थे। और लेटर पीरियड में भी जो ह्यूमन और एनिमल फिगर्स थी वो ही डोमिनेट करती थी। और इसलिए पता चलता है कि जो फिगर स्कल्पचर्स का ट्रेडिशन था वो एक छोटा ट्रेडिशन नहीं था, ये एक कंटिन्यू ट्रेडिशन था जो कंटिन्यू हुआ down the ages. Apart from it terracotta की जो इमेजेस थी वो भी यहाँ पर मिली जाती थी, यानी कि टेराकोटा स्टैचूज भी हमें देखने को मिलते थे in the Indus valley civilization. पर अगर हम उन्हें कंपेयर करें टू द स्टोन या फिर ब्रॉन्ज स्टैचू से, तो जो टेराकोटा इमेजेस होती थी वो कंपैरेटिवली क्रूड होती थी। क्रूड का मतलब उनकी जो फिनिशिंग थी वो इतनी अच्छी नहीं होती थी जितनी स्टोन या फिर ब्रॉन्ज स्टैचूज की होती थी। तो जो टेराकोटा रिप्रेजेंटेशंस थी या फिर टेराकोटा इमेजेस थी खासकर ह्यूमन फॉर्म की, they were comparatively crude in the Indus Valley as compare to stone and bronze statues. लेकिन अगर हम गुजरात साइट्स की बात करें पर्टिकुलरली कालीबंगन की, तो वहाँ पर ये रियलिस्टिक है। तो इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है कि गुजरात में एक साइट है जिसका नाम है कालीबंगन। तो ऐसे कई बार साइट्स को पूछा जाता है, तो गुजरात में कालीबंगन। तो टेराकोटा इमेजेस में जो सबसे इंपॉर्टेंट फिगर है that is of mother goddess, यानी कि वो मदर गॉडेस को पूजा करते थे, यानी कि वो धरती माँ की पूजा करते थे। Apart from that, in terracotta we also find a few figurines of bearded males with coiled hair, their posture rigidly upright, legs slightly apart and the arms parallel to the sides of the body. यानी कि हमें दाढ़ी वाले कुछ मेल फिगर्स देखने को मिलती हैं जिनके हेयर जो हैं वो कॉइल्ड हैं, जो वो पोस्चर है उनका बिल्कुल अपराइट है, बिल्कुल ब्रॉड है, जो लेग्स हैं वो अपार्ट हैं, गैप है उसमें, और जो आर्म्स हैं वो पैरेलल हैं बिल्कुल बॉडी की साइड्स के साथ। तो ये जो रेपिटेशन है फिगर की बिल्कुल सेम पोजीशन में, ये सजेस्ट करता है कि पॉसिबली ये जो फिगर है मेल बियर्डेड की, बियर्डेड मेल की, ये भी एक डाइटी था, क्योंकि जो डीटी होते हैं, भगवान की फोटोज होती हैं, वो ऑलमोस्ट सेम तरह से आज के ज़माने में भी देखने को मिलता है। सिमिलर फॉर्म, जैसे अगर आप कृष्ण जी की बात करेंगे तो आपको सिमिलर फॉर्म विद बांसुरी इन हैंड एंड मोर पंख हेड के ऊपर, तो इस तरह की जो है वो सिमिलर पिक्चर्स देखने को मिलती हैं। तो अगर एक पिक्चर बार बार रिपीट हो रही है बिल्कुल सेम, तो पॉसिबल चांसेस हैं कि वो एक डीटी थे। जो टेराकोटा मास्क भी एक मिला है हॉर्न डीटी का, और ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये थोड़ा रिलीजन के बारे में हमें बताता है। Apart from that toy carts मिलते हैं जिनमें व्हील्स लगी हुई हैं, इससे पता चलता है कि जो व्हील्स हैं वो इंडस वैली में लोगों को पता था। विसल्स यानी कि सीटियाँ, rattles, birds and animals, gamesman and discs, discs are also rendered in terracotta. तो कहने का मतलब है बहुत सारे खिलौने, बहुत सारे टॉयज भी टेराकोटा के बनाए जाते थे, लेकिन जो ह्यूमन फॉर्म्स थे आप देख सकते हैं इस इमेज से, ये कंपैरेटिवली क्रूड थे, उतने अच्छे पॉलिश नहीं थे जितने कि स्टोन या फिर, अ, हमारे ब्रॉन्ज के स्टैचूज होते थे। अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट आता है हमारे पास सील्स। सील्स बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। आर्कियोलॉजिस्ट जो है उन्होंने थाउजेंड्स ऑफ सील्स को डिस्कवर किया है एंड सबसे ज़्यादा जो सील्स हैं वो बनी हुई हैं स्टीटाइट की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
Majority of seals are made up of steatite और ओकेशनली ये एगेट, चर्ट, कॉपर, फियांसे या फिर टेराकोटा की भी होती थी। ब्यूटीफुल फिगर्स देखने को मिलती हैं एनिमल्स की सील्स के ऊपर, जैसे कि unicorn bull, rhinoceros, tiger, elephant, bison, goat, buffalo etcetera. तो बहुत सारे एनिमल्स की हमें फिगर्स देखने को मिलती हैं ऑन दिस सील्स। और ये जो रेंडरिंग है इनकी या फिर जो इनकी कार्विंग है ये बहुत ही अच्छी होती है और इट इज़ रिमार्केबल। और जो पर्पस था सील्स बनाने का दैट वाज मेनली कमर्शियल। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहला पॉइंट अभी तक हमने देखा सील जो है वो मोस्टली स्टेटाइट की होती हैं, उसके अलावा agate, chert, copper, fiancé, terracotta की भी होती हैं। एनिमल्स की रियलिस्टिक फिगर्स पे होती हैं, पर इसका जो मेन पर्पस था वो कमर्शियल था। सील्स जो थी इनका इस्तेमाल as a present day identity card के रूप में भी होता था। तो जो होता क्या था, जो सील्स थी उसको हाथ पर, यहाँ पर ऐसे हाथ पर बांध लिया जाता था एंड ये एमुलेट की तरह भी काम करती थी एंड ऑल्सो ये एक मॉडर्न डे आइडेंटिटी कार्ड की तरह भी काम करती थी कि उसे पता चलता था, आइडेंटिफाई करना आसान हो जाता था ये पर्टिकुलरली कौन इंडिविजुअल है। अगर हम बात करें साइज़ की तो जो आमतौर पे जो सील्स थी वो स्क्वायर होती थी टू बाई टू की, टू बाई टू इंचज़ की, और ये आमतौर पर स्टीटाइट की बनी होती थी। हर के ऊपर एक पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट होती थी जिसको आज तक डिसाइफर नहीं किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है उसकी जो स्क्रिप्ट है वो पिक्टोग्राफिक है एंड इसको आज तक डिसाइफर नहीं किया गया है। जब स्क्रिप्ट डिसाइफर हो जाएगी तो उसके बारे में हमें, सिविलाइजेशन के बारे में हमें और बहुत कुछ पता चलेगा। और इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, जो इंडस वैली स्क्रिप्ट है वो बॉस्ट्रोफिडोनस है। स्पेलिंग आप चेक कर सकते हैं। इसका मतलब बेसिकली इतना है, जो स्क्रिप्ट है वो राइट टू लेफ्ट चलती है, फिर अगली लाइफ में, अगली लाइन में लेफ्ट टू राइट कंटिन्यू होती है, देन वापस राइट टू लेफ्ट। तो ये इस तरह से स्क्रिप्ट जो है चलती है। तो इसको कहते हैं बॉस्ट्रोफिडोनस स्क्रिप्ट और ये आज तक डिसाइफर नहीं हुई है। कुछ सील जो है एक्सक्लूसिवली वो आइवरी में भी पाई गई हैं और बहुत तरह के मोटिव्स हैं, ज़्यादातर एनिमल्स के हैं, जैसे कि बुल, विद और विदाउट द हम, द एलिफेंट, टाइगर, सब देख सकते हैं, गोट एंड ऑल्सो मॉन्स्टर्स। तो यहाँ पर आप एग्जांपल देख सकते हैं यूनिकॉर्न सील का। तो ये जो फिगर है ये एक तरह से एक तरह से यूनिकॉर्न की फिगर लग रही है, ये भी यूनिकॉर्न सील है और ये पशुपति सील है जिसके बारे में अभी हम डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सील बन जाती है। कई बार देखने को मिलता था कि जो ट्रीज हैं या फिर ह्यूमन फिगर्स हैं उनको भी डिपिक्ट किया गया है। जो मोस्ट रिमार्केबल सील है दैट इज पशुपति सील्स, और ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें एक फिगर है सेंटर पे और उसके आसपास एनिमल्स हैं। तो बीच में एक ह्यूमन टाइप फिगर है और साइड आसपास इसके एनिमल्स हैं। तो इसको ज़्यादातर जो लोगों ने पशुपति सील का नाम दिया है, हालांकि कुछ लोग इसको फीमेल डाइटी भी बताते हैं। जो सील है ये ह्यूमन फिगर एक बीच में देख सकते हैं आप, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। ये ह्यूमन फिगर बीच में बैठे हैं और ये देखिए इस तरह से क्रॉस लेग्ड है, ये क्रॉस लेग्ड होकर ये बीच में एक ह्यूमन फिगर बैठे हैं।
तो आप देख सकते हैं एक एलिफेंट और एक टाइगर इनके राइट साइड पर बैठा है। अगर आप उनकी राइट साइड देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। एंड एक बफलो और एक राइनोसोरस इनके लेफ्ट साइड पर बैठा है। In addition to these animals दो एंटीलॉप्स दिखाए गए हैं जो कि बिल्कुल बिलो द सीट हैं। और ये जो सील्स हैं इनकी जो डेट है आज अराउंड 2500 टू 1900 BCE मानी गई है। और ये बहुत कंसिडरेबल नंबर्स में मिले हैं in the ancient city of Mohenjodaro in the Indus Valley, जो मैंने आपको बताया था आज की डेट में प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है। जो फिगर्स और एनिमल्स हैं उनको intaglio on their surfaces carve किया गया है। तो इंटैग्लियो का बेसिक मतलब होता है कार्व करना। तो आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं कि जो नीचे का एरिया है थोड़ा कंपैरेटिवली नीचे है एंड जो फिगर्स हैं वो थोड़ी सी उभरी हुई हैं, उठी हुई हैं, तो इसको कहते हैं इंटैग्लियो, उसके ऊपर कार्व करना। तो जो स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर कॉपर टैबलेट्स होती थी जिनके ऊपर एनिमल और ह्यूमन फिगर होती थी एक साइड पर और दूसरी साइड पर इंस्क्रिप्शन होती थी, या फिर दोनों साइड पर इंस्क्रिप्शन भी होती थी। तो इस तरह की स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर कॉपर टैबलेट्स भी मिली हैं। और कई बार देखने को ये भी मिला है कि मान लीजिए ये एक थ्री डायमेंशनल आप देख सकते हैं फिगर है मान लीजिए, तो apart from front and back जिसके पीछे होगा, साइड्स के अंदर भी कार्विंग देखने को मिली थी। तो वो बहुत एक्सपर्ट होते थे और वो साइड में कार्व करने में भी सक्षम होते थे। तो जो फिगर्स और साइंस हैं ये बिल्कुल केयरफुली कट की जाती थी विद द ब्यूरिन। और ये जो कॉपर टैबलेट्स थी ये अब एमुलेट्स की तरह यूज़ की जाती थी, जैसा मैंने आपको बताया था। और इंस्क्रिप्शन जैसे सील्स पर हुआ करती थी जो अलग अलग हुआ करती थी, लेकिन जो कॉपर टैबलेट्स के ऊपर जो इंस्क्रिप्शन हुआ करती थी वो ऑलमोस्ट एक पर्टिकुलर एनिमल्स या फिर एनिमल्स से एसोसिएटेड होती थी। तो इतनी वैरायटी इसके अंदर देखने को नहीं मिलती थी in the field of inscriptions. तो आपके मन में क्वेश्चन आता होगा कि ब्यूरिन क्या होता है। तो ब्यूरिन बेसिकली एक हाथ में पकड़ने वाला एक स्टील का बना हुआ टूल होता है। उस टाइम पे स्टील अगर नहीं भी होता था तो it is particularly a tool made by any metal. तो किसी भी मेटल का बना हुआ एक हाथ में पकड़ने वाला टूल जिसका इस्तेमाल किया जाता था इस तरह से एंग्रेव्स को बनाने के लिए, यानी कि इस तरह से किसी चीज़ को उभरा दिखाने के लिए उसका इस्तेमाल किया जाता था। तो इसके बाद चलते हैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे जो है पॉटरी। तो बहुत लार्ज अमाउंट में पॉटरी जो है वो एक्सकेवेट की गई है from different sites of the Indus Valley civilization. And ये जो पॉटरी है हमें बहुत हेल्प करती है अंडरस्टैंड करने में, बताने में कि किस प्रकार से अलग-अलग तरह के जो डिज़ाइंस थे, अलग-अलग तरह की जो शेप्स थी, स्टाइल्स थी, फॉलो की जाती थी in the Indus Valley civilization. Indus Valley civilization में अगर हम बात करें तो चीफली एक very fine wheel made pottery वहाँ पर देखने को मिलती थी, यानी कि व्हील के द्वारा जो आज की डेट में भी हम देखते हैं इस तरह से व्हील होता है एंड उसके ऊपर पॉटरी बनाता है पॉटर बड़े स्किल से, उस तरह की जो चीज़ें थी वो देखने को मिलती थी। और एक वेरी फाइन बहुत ही अच्छी हैंड मेड पॉटरी भी यहाँ पर थी अपार्ट फ्रॉम दैट, पर जो फाइन व्हील मेड पॉटरी थी वो डोमिनेट करती थी। अगर पेंटेड पॉटरी की बात करें तो वो कंपैरेटिवली कम थी और प्लेन पॉटरी डोमिनेट करती थी ओवर पेंटेड पॉटरी।
प्लेन पॉटरी जो थी वो ज़्यादातर रेड क्ले से बनी होती थी और फाइन रेड या ग्रे स्लीव्स उस पर होती थी और कई बार नहीं भी होती थी। और उसका एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे तो नॉब्ड वेयर, यानी कि पकड़ने का जिसके अंदर होता है कुछ हैंडल टाइप्स, उसको कहते हैं knobbed ware, ornamented with rows of knobs. Black painted ware को भी देखने को मिलता है हमें। तो जो ब्लैक वेयर पॉटरी होती थी वो एक अच्छी पॉटरी होती थी एंड उसमें होता ये था कि एक पहले फाइन कोटिंग की जाती थी उसके ऊपर रेड स्लिप की एंड उसके ऊपर ज्योमेट्रिक और animal design glossy black paint से एग्जीक्यूट किए जाते थे। अब इसके बाद चलते हैं पॉलीक्रोम पॉटरी पे। ये बहुत रेयर होती थी और इसके अंदर स्मॉल वॉसेज आते थे जो डेकोरेट किए जाते थे ज्योमेट्रिक पैटर्न से अलग अलग रंगों में, जैसे कि रेड, ब्लैक, ग्रीन, कभी कभार वाइट और येलो। इंसाइज्ड वेयर भी देखने को मिलती थी, बट जो इंसाइज वेयर थी वो कंपैरेटिवली रेयर थी और जो इंसाइज डेकोरेशन थी वो ज़्यादातर जो जैसे मान लीजिए अगर ये एक पैन है तो इसके बेस पर होती थी, या फिर अगर अपार्ट फ्रॉम दैट ज़्यादातर ये इनसाइड ऑफ द डिशेज होती थी। परफोरेटेड पॉटरी भी हमें देखने को मिलती है। परफोरेटेड पॉटरी का मतलब होता है कि मान लीजिए अगर एक ये वास है ऐसा, तो इसमें इस तरह से होल्स होंगे एंड इसका मेनली जो पर्पस होता था, perforated pottery includes a large hole at the bottom, तो बॉटम में एक लार्ज होल होगा and also small holes all over the wall, जैसा कि मैंने आपको इस फिगर में दिखाया है। एंड इसका प्रॉबली जो इस्तेमाल था वो बेवरेज को स्ट्रेन करने के लिए होता था या फिर लिकर की स्ट्रेनिंग के लिए होता था। हाउस होल्ड पर्पसेस के लिए भी पॉटरी बनाई जाती थी और अलग अलग शेप्स और साइजेस में मिलती थी फॉर डेली प्रैक्टिकल यूज। आमतौर पर बिल्कुल जो होता है ग्रेसफुल कर्व्स, जैसे कि इस तरह से ग्रेसफुल कर्व्स वाली जो पॉटरी होती थी उनका इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिलता था कि स्ट्रेट और एंगुलर शेप्स का भी इस्तेमाल इसमें किया जाता था। इसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है मिनिएचर वेसल्स, जो कि डेकोरेशन के लिए, मिनिएचर का मतलब होता है छोटे साइज़ की, तो होती है ना जैसे मिनी वेसल्स बिल्कुल छोटे छोटे साइज़ की, वो डेकोरेशन के लिए उसका इस्तेमाल किया जाता था। और ये हाफ इंच से भी छोटी होती थी हाइट में और ये बहुत ही मार्वलसली क्राफ्टेड थी एज टू इवोक एडमायरेशन, यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का ये खास पॉइंट था। एग्जाम्पल देख सकते हैं परफोरेटेड पॉट का, लार्ज एक होल की परछाई दिख रही है बॉटम में एंड ये सारी वॉल पर इसके होल्स हैं। एंड ये आप देख सकते हैं जो मैं आपको बता रहा था, एक रेड फाइन कोटिंग से ब्लैक वेयर पोट्री एंड उसके ऊपर ज्योमेट्रिक डिजाइन बनाए गए हैं by the use of glossy black paint. अब चलते हैं बीड्स एंड ऑर्नामेंट्स पे। जो हड़प्पन मेन और वुमेन दोनों थे वो डेकोरेट करते थे एक दूसरे को अपने आप को with large variety of ornaments. और ये जो ऑर्नामेंट्स थे ये हर चीज़ से बनाए जाते थे, चाहे वो प्रीशियस मेटल क्यों ना हो, चाहे वो जेमस्टोन्स हो, चाहे वो बोन या फिर बेड क्ले हो। जो necklaces, fillets, armlets and finger rings जो थी ये मेन और वुमेन दोनों पहनते थे। इंपॉर्टेंट है याद रखना आपको। Men and women both use to wear necklaces, fillets, armlets and finger rings. लेकिन जो गर्डल्स या फिर इयरिंग्स और एंकलेट्स थे, ये तीन चीज़ें थी जो एक्सक्लूसिवली वुमेन पहना करती थी। तो वुमेन जो एक्सक्लूसिवली पहनती थी वो आपको याद होने चाहिए, गर्डल्स, इयरिंग्स एंड एंकलेट्स।
ज्वेलरी अगर देखें हम, बहुत सारी ज्वेलरी पाई गई है मोहनजोदारो में, लोथल में, लोथल गुजरात में है, मोहनजोदारो प्रेजेंट पाकिस्तान में है। एंड इसमें necklaces of gold, semi precious stones, copper bracelets, beads, gold earrings, head ornaments, fancy pendants, buttons, beads of steatite and gemstone. तो ये सब कुछ मिला है और बहुत वास्ट क्वांटिटी में मिला है। जितने भी ऑर्नामेंट्स थे इनको बहुत ही अच्छी तरह वेल क्राफ्टेड हैं ये। एंड एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर यह आता है कि पहली बात तो ये कि जो फरमाना है that is in Haryana, and वहाँ पर एक बहुत ही एक्सक्लूसिव चीज़ मिली है, एक अलग ट्रेंड मिला है जिसमें जो सिमेट्री थी यहाँ पर, यानी कि बरी किया जाता था लोगों को जो मर जाते थे, उन डेड बॉडीज़ के साथ ऑर्नामेंट्स भी डाले गए थे। तो हो सकता है इससे पता चलता है कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग थे उनका पॉसिबली आफ्टर लाइफ में भी विश्वास था। जो बीड इंडस्ट्री थी वो वेल डेवलप थी, क्योंकि हम फैक्ट्रीज के एग्जाम्पल देखते हैं चानहुदारो में, लोथल में। बीड्स जो थी वो carnelian, amethyst, jasper, crystal, quartz, steatite, turquoise, lapis lazuli, तो इन सब चीज़ों से बनती थी। जो मेटल्स होते थे जैसे कि कॉपर, ब्रॉन्ज, गोल्ड या फिर शेल, फियांसे एंड टेराकोटा या फिर बर्न्ट क्ले, इन सब का इस्तेमाल भी बीड्स बनाने में किया जाता था। तो हम देखते हैं कि जो बीड्स थी वो ऑलमोस्ट हर तरह की चीज़ से बनाई जाती थी। शेप्स भी इनकी अलग अलग होती थी, कुछ डिस्क शेप होती थी इस प्रकार से, कुछ सिलेंड्रिकल होती थी, कुछ स्पेरिकल होती थी, कुछ बैरल शेप्ड होती थी और कुछ सेगमेंटेड होती थी। कुछ ऐसी बीड्स भी देखने को मिलती थी जो दो या दो से ज़्यादा स्टोन्स को जोड़कर इकट्ठे बनाई जाती थी। यहाँ पर यह भी है कि कुछ स्टोन को गोल्ड कवर से भी कवर किया जाता था, कुछ को डेकोरेट किया जाता था इंसाइज कर कर उसके ऊपर, या फिर पेंटिंग बनाकर, या फिर कुछ के ऊपर डिजाइन्स बने हुए थे। बहुत टेक्निकल स्किल जो थी वो अवेलेबल थी in the case of bead manufacturing with the Indus Valley civilization people. जो हड़प्पा के लोग थे वो ब्रिलियंटली नेचुरलिस्टिक मॉडल एनिमल्स के भी बनाते थे एंड उसमें भी स्पेसिफिकली मंकीज और स्क्विरल्स वो बहुत अच्छी तरह बनाते थे और उनको पिन हेड्स या फिर बीड्स के रूप में इस्तेमाल करते थे। बहुत सारे स्पिंडल्स और स्पिंडल वॉल्स भी मिले हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन में, जिससे पता चलता है Indus Valley civilization had the knowledge of making clothes. तो इस सकते हैं जो स्पिनिंग ऑफ कॉटन था और वूल था वो बहुत कॉमन था। अब इसमें आपको पता चलेगा कि जो स्पिंडल, स्पिंडल्स होते थे, जिसका बेसिकली कॉटन या फिर वूलन क्लोथ बनाने का मकसद होता है, ये अलग-अलग तरह के मिलते थे। ये एक्सपेंसिव जो मेटल्स हैं उनके भी बने होते थे और ये जो बिल्कुल नॉर्मल सस्ती जो मेटल्स के अलावा जो सस्ते स्टोन्स वगैरह होते हैं उसके भी बने होते थे। तो इससे हमें पता चलता है कि ये जो था ये बेसिकली हाउस होल्ड में भी यूज़ किया जाता था इनका, जो नॉर्मल लोग यूज़ करते थे, और जो बड़े लोग थे या फिर जो अमीर लोग थे वो एक मतलब अलग तरह से थोड़ा एक्सपेंसिव उसी तरह की स्पिंडल को एक्सपेंसिव रूप में यूज़ करते थे। तो spinning is indicated by find of whorls made of the expensive faience as also of the cheap pottery and shell, जो मैंने आपको बताया अभी वही। जो मेन और वुमेन थे वो सेपरेट पीसेस ऑफ अटायर पहनते थे, जैसे कि आज की डेट में धोती या फिर शॉल होता है, और जो शॉल था वो लेफ्ट शोल्डर को कवर करता था और राइट शोल्डर के बिलो जाता था, जैसा कि हमने डिस्कस किया था in the case of bearded priest, तो उसमें भी हमें यही देखने को मिला था।
आर्कियोलॉजिकल फाइंड से हमें ये पता चलता है कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के पीपल थे वो फैशन के प्रति बहुत जागरूक थे, बहुत कॉन्शियस थे। अलग अलग तरह के हेयर स्टाइल्स हमें देखने को मिलते हैं जो प्रेवलेंस में थे वहाँ पर। And wearing of beard was a popular among all, यानी कि दाढ़ी रखने का वहाँ पर एक तरह से रिवाज था। अब इसमें एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि वो मेकअप वगैरह में भी बिलीव रखते थे एंड सिनाबार का यूज करते थे वो as a cosmetic and face paint, lipstick and collyrium eyeliner were also known to them, यानी कि वो लिपस्टिक, आईलाइनर, फेस पेंट इन सब के बारे में जानते थे। एंड सिनाबार इंपॉर्टेंट बन जाता है हमारे लिए, सिनाबार को इस्तेमाल करते थे एज अ कॉस्मेटिक। बहुत सारे स्टोन स्ट्रक्चरल रिमेन्स जो हैं वो मिले हैं धोलावीरा में, जो बताते हैं हमें कि इंडस वैली सिविलाइजेशन जो के जो लोग थे वो स्टोन का इस्तेमाल भी करते थे इन द कंस्ट्रक्शन। अब लास्ट में देखते हैं हम जो आर्टिस्ट एंड क्राफ्टमैन थे इंडस वैली सिविलाइजेशन के, वो एक्सट्रीमली स्किल्ड थे अलग अलग क्राफ्ट्स में, चाहे वो मेटल कास्टिंग हो, चाहे वो स्टोन कार्विंग हो, चाहे वो पॉटरी को बनाना या पेंट करना हो, या फिर टेराकोटा इमेजेस को बनाना हो using simplified motifs of animals, plants and birds. तो अगर इंडस वैली सिविलाइजेशन के टॉपिक से क्वेश्चन आता है अगर मेंस में, जिसमें आपने इस सब के बारे में बताना हो, उनकी स्किल्स के बारे में बताना, तो ये लाइन आप क्यों क्यों कोट कर सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। That the artists and craftsmen of the Indus Valley Civilization were extremely skilled in a variety of crafts, metal casting, stone carving, making and painting pottery and making terracotta images using simplified motifs of animals, plants and birds. तो इसके बाद पांच क्वेश्चंस एक्सरसाइज के हैं, अगर इनमें आपको कोई डाउट है तो आप comment सेक्शन में पूछ सकते हैं एंड comment सेक्शन में इसका आंसर भी कर सकते हैं। तो अब देख लेते हैं कुछ इमेजेस दी हुई हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से। सबसे पहले हमें दी गई है इमेज डांसिंग गर्ल की, ये इमेज है और यहाँ पर इसके बारे में हमें बताया गया है। इंडस वैली सिविलाइजेशन में one of the best known artefacts जो हैं वो डांसिंग गर्ल के हैं एंड ये अराउंड फोर इंच है हाइट में, तो इसकी जो हाइट है that is around four inch. और ये इंपॉर्टेंट बात आती है, ये कॉपर की फिगर है और ये कहाँ मिली थी, ये मोहनजोदारो में मिली थी। और इसके जो ये लॉन्ग हेयर है it is tied in a bun, तो ये बन शेप्ड लॉन्ग हेयर है। अब इंपॉर्टेंट आता है बात एक और यहाँ पर कि जो बैंगल्स हैं that is in left arm, तो बैंगल्स हो गई लेफ्ट आर्म में, ये आपको याद करना होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है प्री पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड ब्रेसलेट और एमुलेट जो है या फिर एक छोटी बैंगल जो है that is in his in her right arm, तो ये इंपॉर्टेंट है। और एक काउरी शेल का नेकलेस जो है it is around her neck, तो ये जो नेकलेस है ये काउरी शेल का बना हुआ है। जो उसका राइट हैंड है जिसमें एक आर्मलेट या फिर एक छोटी बैंगल है that is on her hip, and जो उसका लेफ्ट हैंड है वो एक ट्रेडिशनल इंडियन डांस जेस्चर के अंदर ऐसे लगता है सीधा हाथ है, और इसी कारण से इसको जो नाम है, इस जेस्चर के कारण इसको नाम डांसिंग गर्ल दिया गया है। साथ में जो उसकी आईज हैं वो बड़ी बड़ी हैं और नोज जो है वो फ्लैट है। जो एक्सप्रेशन है फिगर का वो क्लियरली दिखाता है और बॉडीली फिगर है, और ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस फिगर से हमें मिलती है। तो कौन कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट है? सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये कॉपर की बनी हुई है।
ये फोर इंच की हाइट है, मोहनजोदारो से मिली है। जो हेयर है वो बन शेप लॉन्ग हेयर है। जो लेफ्ट आर्म है उसके अंदर पूरी बैंगल्स हैं और वो एक डांस पोस्चर में है ट्रेडिशनल। राइट हैंड जो है उसमें एक छोटी बैंगल है और एक आर्मलेट है जो कि हिप के ऊपर हाथ रखा हुआ है उन्होंने। और जो नेकलेस है वो काउरी शेल का बना हुआ है। एंड लास्टली जो आईज हैं वो बड़ी हैं और जो नोज है वो फ्लैट है। तो this is all about dancing girl. अब देखते हैं ये ब्रॉन्ज फिगर जो है, ये ब्रॉन्ज फिगर एक बुल का है। आप देख के बता, बता ही सकते हैं कि एक बुल का फिगर है और ये भी मोहनजोदारो से मिला है। जो बुल है वो एक मैसिव लगता है स्ट्रक्चर में और उसका जो शक्ल है उसके एक्सप्रेशन से ऐसे लगता है कि ये गुस्से में है, ये फ्यूरी में है। और इसकी जो एक्सप्रेशन हैं, इसका जो चार्ज है वो एलोक्वेंटली या बहुत अच्छी तरह से एक्सप्रेस किया गया है। जो एनिमल है वो जो उसका हेड है वो स्लाइटली आप देख सकते हैं राइट साइड की तरफ टर्न है एंड ऑल्सो उसके नेक के अराउंड एक कॉर्ड है, जिससे लगता है कि ये किसी तरह का पालतू, जैसे आज की डेट में हम कॉर्ड डालते हैं नेक पे, उस तरह का कुछ हो सकता है। अब देखते हैं मेल टॉर्सो। ये एक रेड सैंडस्टोन के द्वारा बनी हुई फिगर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जो रेड मेल टॉर्सो है ये रेड सैंडस्टोन से बना हुआ है और इसमें सॉकेट होल्स हैं, देख सकते हैं आप, जिससे पता चलता है, ऐसे लगता है कि ज़रूर इसके साथ आर्म्स अटैच की गई होंगी इन होल्स के द्वारा, जो बाद में टूट गई या फिर उनको मेंटेन करना पॉसिबल नहीं रहा होगा। साथ में ऊपर आप हेड्स पे भी देख सकते हैं, यहाँ पर एक होल है, उसके ऊपर ज़रूर हेड की एक फिगर लगी होगी। जो फ्रंटल पोस्चर है टॉर्सो का वो बहुत कॉन्शियसली अडॉप्ट किया गया है। आप देख सकते हैं ये जो टॉर्सो का फ्रंट पोस्चर है ये बहुत ही क्लियरली बनाया गया है और जो एब्डोमेन है, ये जो पेट का हिस्सा है, ये स्लाइटली प्रोमिनेंट है, थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है। एंड जो शोल्डर्स हैं वो बहुत ही अच्छी तरह बेक किए गए हैं। अभी एग्जाम्पल है हमारे पास पॉटरी का पेंटेड अर्थन जार, ये मोहनजोदारो में मिला है एंड ये पॉटर्स व्हील पर बना है। जैसा कि मैंने आपको बताया था पॉटरी के टॉपिक में कि व्हील मेड जो पॉटरी थी वो मोर प्रेवलेंट थी as compare to the hand made pottery. जो शेप थी उसको by the pressure of crafty fingers of the potter जो मैनिपुलेट किया जाता था, जैसे आज की डेट में किया जाता है, और बेक करने के बाद क्ले मॉडल को उसको पेंट किया जाता था यूजुअली बाय ब्लैक कलर। और पॉलिशिंग जो थी वो बहुत हाई क्वालिटी थी, जैसा कि आप देख सकते हो। फिनिशिंग टच आज भी बिल्कुल इसकी परफेक्ट है। जो मोटिव्स थे वो ज़्यादातर वेजिटल्स या फिर ज्योमेट्रिक फिगर्स के होते थे। डिज़ाइन जो थे वो सिंपल थे, लेकिन आमतौर पर वो एब्स्ट्रैक्शन की तरफ जाते थे, जैसे इस तरह की लाइंस हो गई, अलग अलग पैटर्न्स हो गए, ये एब्स्ट्रैक्शन को रिफ्लेक्ट करते थे। एंड लास्टली हम देखते हैं terracotta figure of mother goddess. Mother goddess जो फिगर्स थी टेराकोटा की यूजुअली क्रूड होती थी, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये एक फीमेल फिगर है जिसके ऊपर बहुत सारे नेकलेसेस से एडॉन किया गया है और जो ब्रेस्ट्स हैं वो प्रोमिनेंट हैं और एक लोइन क्लोथ और गिल्डर उन्होंने पहना हुआ है। जो फैन शेप्ड है head dress with a cup like projection on each side is a distinctive decorative feature of the mother goddess figures of the Indus Valley. तो जो मदर गॉडेस फिगर जितनी भी इंडस वैली में पाई जाती हैं उनमें सेम तरह का हेड देखने को मिलता है, जिसके ऊपर एक फैन शेप्ड हेड ड्रेस है और एक कप लाइक प्रोजेक्शन है दोनों साइड्स पर। जो पैलेट जैसी इसमें आईज हैं, बिल्कुल आप देख सकते हैं पैलेट जैसी इसमें आईज हैं, और जो नोज है वो बीक्ड है, बहुत तीखी है।
और ये बहुत क्रूड फिगर्स होती थी और जो माउथ था उसको एक इस तरह से सिल्ट बनाकर या स्लिट बनाकर डिपिक्ट किया जाता था। So this is all about mother goddess. तो हमने पांच फिगर्स देखी, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और अभी इस पेज पर हमने मेल टॉर्सो को देखा, पेंटेड अर्थन जार को देखा जो पॉटरी के बारे में बताता है हमें, एंड लास्टली हमने टेराकोटा मदर गॉडेस को देखा। उससे पहले हमने डांसिंग गर्ल को देखा था एंड उसके बाद ब्रॉन्ज बुल को देखा था। So this is all about this chapter. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। एंड आने वाले चैप्टर्स मैं जल्दी ही अपलोड कर दूंगा। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ comment करके आप मुझे बताइए ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके कि मैं और आगे वीडियोज़ इसके बारे में बना सकूँ। Thank you so much for watching, stay tuned.